Hello and welcome to a new video of Study Hub. तो यार जैसे कि मैंने कहा था कल कि आज हम लोग square एंड यानी कि मैथ स्टार्ट करेंगे, है ना। तो मैथ का सबसे पहले हम लोग बेसिक से अगर हम लोग स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला यही आता है square एंड square root, है ना। Square एंड square root सबसे पहले आता है, तो हम लोग इसी से स्टार्ट करेंगे, लेकिन हम लोग इसको ट्रिक से सीखेंगे, ठीक है। और इस ट्रिक से अगर आप लोग अप्लाई करते हो तो प्रत्येक का फिफ्टी सेकेंड लगेगा निकालने में, है ना। फिफ्टीन सेकेंड या फिर टेन सेकेंड, अगर आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस करते हो तो टेन सेकेंड से ज़्यादा नहीं लगेगा, ठीक है। ये मेरी गारंटी है कि टेन सेकेंड से ज़्यादा नहीं बनेगा। अब देखो यार, बात यह है कि आप अगर एक बार बना रहे हो, ठीक है, सिर्फ एक बार बनाओगे और बोलोगे कि यार फिफ्टीन से टेन सेकेंड तो नहीं लगा, बहुत ज़्यादा लग गया, एक मिनट लग गया, है ना। तो देखो यार प्रैक्टिस करना पड़ेगा, है ना। जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक बनेगा नहीं जल्दी। तो यार प्रैक्टिस करो, है ना, जहाँ भी आए दिमाग लगाओ, प्रैक्टिस करो। पंद्रह सेकेंड से ज़्यादा नहीं लगेगा, दस से पंद्रह सेकेंड से ज़्यादा एकदम भी नहीं लगेगा, है ना। तो देखो स्टार्ट करते हैं हम लोग, है ना। तो देखो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे फाइव एंडिंग नंबर का square निकालेंगे, ठीक है। यहाँ पे फाइव से एंडिंग हो रहा है, ये भी फाइव से एंडिंग हो रहा है, ठीक है, दोनों फाइव से एंडिंग हो रहा है। तो देखेंगे कि इसका कैसे square निकलेगा, सो ठीक है। और सबसे ईजी ना इसी का होता है, ठीक है, जिसका एंडिंग, जिस भी नंबर का एंडिंग अगर फाइव से हो रहा हो तो सबसे इजी जो है सो इसी का ही होता है। देखो इसका निकालते हैं हम लोग, फाइव है ना लास्ट में, तो फाइव को आपको फाइव से मल्टीप्लाई करना है खुद से, ठीक है। फाइव से मल्टीप्लाई किए दैट इज़ ट्वेंटी फाइव। तो यार याद रख लो आप लोग कि अगर लास्ट के फाइव में है, लास्ट में फाइव है तो आपको सीधा ट्वेंटी फाइव ही लिखना है, कुछ नहीं करना है। लास्ट में फाइव है तो ट्वेंटी फाइव, ये मल्टीप्लाई वगैरह आप दिमाग से निकाल दो। मैंने आपको बता दिया ना कि पाँच से मल्टीप्लाई करना है, लेकिन अब आप दिमाग से निकाल दो कि फाइव है तो सिर्फ ट्वेंटी फाइव लिखना है हमें। तो फाइव था ट्वेंटी फाइव लिख दिए। अब देखो क्या करेंगे, थ्री है ना, थ्री के एक आगे क्या होता है, फोर होता है, तो हम लोग थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे दैट इज़ ट्वेल्व। तो ये हो गया आपका answer, that is your answer. Thirty five का square होता है ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव, आ गया आंसर, है ना। तो देखो फिर से एक बार हम एक्सप्लेन कर देते हैं, अगर किसी को दिक्कत है तो मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करना है, है ना, दैट इज़ ट्वेंटी फाइव हो गया। तो यार देख लो, अगर फाइव को हम लोग, हमको हर बार फाइव को फाइव से ही मल्टीप्लाई करना है तो हम ये क्यों बार बार करें, हम जहाँ पे भी फाइव आएगा सीधा ट्वेंटी फाइव लिखेंगे ना, शॉर्ट कर देंगे। फाइव आया तो हम सीधा ट्वेंटी फाइव लिखेंगे, हो गया। अब देखो थ्री है ना यहाँ पे, तो थ्री के एक आगे क्या आता है, फोर आता है, तो हमको फोर से मल्टीप्लाई करना है थ्री को, दैट इज़ ट्वेल्व। तो ये आ गया आपका ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव आंसर, ठीक है, ये आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है, ये डन। अब हम लोग इसी का एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। इसी का एक और क्वेश्चन है हमारे पास, फिफ्टीन है, ठीक है, फिफ्टीन का देख लेते हैं बना करके। तो देखो यार मैंने आपको क्या बताया अभी, फाइव है तो फाइव से मल्टीप्लाई करना था हमको, तो हम सीधा ट्वेंटी फाइव लिखेंगे, लिख दिए। अब वन है ना यहाँ पे, तो वन के एक आगे क्या आता है, टू आता है, तो हमको टू से मल्टीप्लाई करना है, तो लिख दिए two, that is two two five is your answer, आ गया आंसर। फिर से देखो एक्सप्लेन कर देते हैं। फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव है ना, वन है यहाँ पे, वन को उसके एक आगे वाले नंबर यानी कि टू से मल्टीप्लाई किए दैट इज़ टू आ गया हमारा, तो two two five is your answer. आ गया, कोई दिक्कत? एक और हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं खुद से इसी का। तो देखो अगर मान लो हमको ट्वेंटी फाइव का निकालना है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव का square निकालना है, तो फाइव का हम लोग लिख दिए ट्वेंटी फाइव सीधा, और टू के आगे क्या होता है, थ्री होता है, तो थ्री से मल्टीप्लाई किए, थ्री टू जा सिक्स, आ गया आंसर। कोई दिक्कत इसमें? आई डोंट थिंक कि इसमें अब कोई दिक्कत होगा। फाइव एंडिंग नंबर से हमको नहीं लगता है कि अब कोई दिक्कत होगा, ठीक है। अब देखो यार टू डिजिट का हो गया ना, तो थ्री डिजिट का भी ऐसे ही निकलेगा। मान लो वन वन फाइव है तो फाइव का तो सबसे पहले ट्वेंटी फाइव लिखो, और इलेवन के आगे क्या नंबर आता है, ट्वेल्व आता है, तो उसको मल्टीप्लाई करके जो आता है वो यहाँ लिख दो, हो गया ख़त्म, है ना, हो गया आंसर, बन गया आपका। तो चलो यार ये हो गया। अब हम लोग देख लेते हैं, फाइव का तो हो गया हम लोग का, ठीक है, फाइव का हो गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो हमारे पास अब आता है रैंडम नंबर, ठीक है। फाइव एंडिंग में आई डोंट थिंक कि आपको अब कोई दिक्कत होगा, जिसका भी नंबर फाइव से एंड होगा आप लोग बना लोगे, ठीक है। तो अब देखो यार हम लोग आते हैं रैंडम नंबर पे, ठीक है। थर्टी थ्री है मेरे पास और फोर्टी सेवन है मेरे पास, ठीक है। तो देखो यार थर्टी थ्री का कैसे निकालेंगे, सबसे पहले देखो थ्री है ना, थ्री का मल्टीप्लाई करना है, यानी कि थ्री का square निकालना है, इधर भी थ्री का square निकालना है, ठीक है। तो यार देखो नाइन नाइन दोनों तरफ होगा ना, लेकिन एक बात याद रखो, जो राइट हैंड साइड में हम लोग नाइन लिखेंगे वो हमेशा डबल डिजिट पे रहेगा, ठीक है। जैसे कि नाइन है सिंगल डिजिट, तो हमको उसको डबल डिजिट बनाने के लिए जीरो नाइन लिखना होगा, ठीक है, जीरो नाइन लिख दिए। लेकिन जो लेफ्ट हैंड साइड है उसको सिर्फ नाइन लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमेशा याद रखना है कि अगर जो राइट हैंड साइड में है, अगर वो उसका square निकालने पर है ना, थ्री का square निकाले, अगर square square निकालने पे सिंगल डिजिट आ रहा है तो हमको उसको एज अ डबल डिजिट लिखना है, यानी कि ज़ीरो नाइन, अगर टू रहता तो ज़ीरो फोर, ऐसे करके लिखना है, ठीक है। ये हो गया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इस थ्री को, ये वाला थ्री है ना, इस थ्री को आपको टू से मल्टीप्लाई करना है। थ्री टू जा सिक्स, सिक्स हो गया, और जो प्रोडक्ट आया उसको फिर इस वाले थ्री से मल्टीप्लाई करना है, है ना। तो सिक्स थ्री जा कितना हुआ, एटीन हुआ। तो एक डिजिट यहाँ पे लिखेंगे और एक जो बचा सो यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका हो गया nine eight ten, that is your answer.
ठीक है, ये आपका आंसर है थर्टी थ्री का square का। ठीक है, जिसको नहीं समझ में आया उसके लिए मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ एक बार। ठीक है, देखो क्या करना है, सबसे पहले थ्री का square निकालना है, इधर से भी और इधर से भी, है ना, दोनों थ्री थ्री है। तो देखो यार थ्री का square निकालना है तो मैंने बोला थ्री का square नाइन आता है, है ना। तो देखो राइट हैंड साइड में जो लिखेंगे वो हमेशा डबल डिजिट में लिखेंगे, यानी कि नाइन है तो हम लोगों को लिखना पड़ेगा ज़ीरो नाइन, ठीक है। लेकिन जो लेफ्ट हैंड साइड है, है ना, वो नाइन लिखेंगे तो चलेगा, बस हो गया ये। उसके बाद सेकेंड स्टेप में क्या करना है, इस वाले थ्री को पहले टू से मल्टीप्लाई करना है, तो आ गया आपका सिक्स। अब ये जो सिक्स आया उसको इस वाले थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो आ गया आपका एटीन। एटीन आया। एटीन आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे एक डिजिट लिखना है, उसके बाद यहाँ वाला जो बचेगा सो यहाँ पे लिखना है। अब इसके बाद नाइन, एट और टेन हो गया आंसर। यार इससे शॉर्ट तो अब हो नहीं सकता है, है ना। प्रैक्टिस करोगे तो आप इसको पंद्रह सेकंड में आराम से बना लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा। ठीक है, ये हो गया। अब हम लोग दूसरा में आते हैं। ठीक है, दूसरा में आते हैं, क्या है देख लेते हैं इसको भी एक बार। तो यार देखो फोर्टी सेवन का square है ना, फोर्टी सेवन का square निकालना है हमें। तो देखो सेवन का square निकालेंगे और फोर का square निकालेंगे पहले। तो सेवन का होता है फोर्टी नाइन, डबल डिजिट ये आ गया तो हमको ज़ीरो लगाने का ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा था कि अगर सिंगल डिजिट आएगा तब हम लोग ज़ीरो लगाएंगे राइट हैंड साइड में, है ना। लेकिन ये डबल डिजिट आ गया तो ज़ीरो लगाने का ज़रूरत है नहीं। अब अब आया मेरा यहाँ पे फोर, तो फोर का square क्या हो गया, सिक्सटीन हो गया, हो गया। अब मैंने क्या बोला था कि सेवन को पहले टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया फोर्टीन, है ना, फोर्टीन हुआ। एक सेकेंड यार, देखो फिर से इसको देखते हैं। चलो ये आ गया। अब देखो कहाँ थे हम लोग, सेवन को टू से मल्टीप्लाई करने पर फोर्टीन आया, ठीक है, और फोर्टीन का प्रोडक्ट को हमको फिर इस वाले नंबर यानी कि फोर से मल्टीप्लाई करना होगा, तो कितना आएगा ये फिफ्टी सिक्स आएगा ना, फिफ्टी सिक्स आया तो यहाँ पे लिखे सिक्स, यहाँ पे लिखे फाइव, ठीक है, कितना आया नाइन ज़ीरो, ठीक है, हाथ में वन हो गया, बारह का दो हाथ में एक, two two zero nine is your answer, है ना। देखो फिर से समझ लेते हैं, इसमें बीच में कट गया था, फिर से समझते हैं इसको, ठीक है। देखो सबसे पहले आपको निकालना है सेवन का square फोर्टी नाइन। मैंने बताया था कि डबल डिजिट में लिखना है, तो ये पहले से डबल डिजिट में है तो जैसे है वैसे लिखेंगे। उसके बाद फोर का square निकालना है तो आपका आ रहा है सिक्सटीन, ठीक है। अब सेवन को आप टू से मल्टीप्लाई करो, देखो जो राइट हैंड साइड में नंबर रहेगा ना उसको टू से मल्टीप्लाई करना रहेगा, तो आपका आएगा फोर्टीन। फोर्टीन आएगा तो जो प्रोडक्ट आता है उसको फिर हम लोग को लेफ्ट हैंड साइड वाले नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा, तो फोर्टीन को फोर से मल्टीप्लाई किए that is fifty six. Fifty six आया तो सिक्स और फाइव हो गया। अब इसको निकाल देंगे नाइन ज़ीरो टू टू, आ गया आंसर, हो गया।
Square निकालने का ट्रिक ख़त्म, ठीक है यार। तो ये हो गया square निकालना। आई होप कि आप लोगों को square निकालना समझ में आ गया होगा, और अगर नहीं समझ में आया तो यार बता देना नीचे, जब मैं क्यूब और क्यूब रूट का वैल्यू थी निकालने सिखाऊंगा ट्रिक, तो यार मैं उसमें थोड़ा सा बता दूंगा, लेकिन कोशिश करना कि बता देना उससे पहले, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो यार आई होप कि आप लोगों को square निकालना अब आ गया होगा, ठीक है। अब हम लोग आते हैं क्यूब रूट पे, ठीक है। अब हम लोग क्यूब रूट निकालना सीख लेते हैं कि क्यूब रूट कैसे निकालेंगे। सो मैंने दो क्वेश्चन बनाया क्यूब रूट का भी, ठीक है। देखो हमारे पास दो क्वेश्चन है, वन थ्री सिक्स एट नाइन, ठीक है, इसका हम लोग क्यूब रूट निकालते हैं। तो देखो यार right hand side, right hand side से दो डिजिट अलग कर देंगे। देखो ये यहाँ पे, ये यहाँ पे है ना, ये हम लोग अलग कर देते हैं यार ये, हाँ ठीक है। देखो राइट हैंड साइड से दो डिजिट हम लोग अलग कर दिए ना, ठीक है, अलग कर दिए। अब मेरे पास आया 89 और 136, ठीक है। अब देखो आपको cube root sorry square root निकालने के लिए वन से लेकर के टेन तक का, ठीक है, आना चाहिए, square आना चाहिए, जो कि एकदम यार बच्चा वाला चीज़ है, सबको आता है वन से लेकर के टेन तक, ठीक है। तो यार देखो नाइन है ना, यूनिट डिजिट में नाइन है, तो आपको देखना है कि नाइन किसके किसके square में आता है। तो यार थ्री के square में आता है, आता है ना थ्री के square में, और एक किसके square में आता है, हाँ हाँ जल्दी बताओ, एक किसके square में आता है, और एक आता है सेवन के square में, सेवन का फोर्टी नाइन होता है ना। तो देखो सेवन का फोर्टी नाइन का नाइन आ रहा है, थ्री का फिर नाइन आ रहा है, आ रहा है। अब देखो जो वन थ्री सिक्स बचा, ये वन थ्री सिक्स बचा, इसको क्या करेंगे, अब वन थ्री सिक्स का हमको निकालना है कि किसका square के कम आता है, है ना, ज़्यादा नहीं जाना है हमको, कम में रहना है। यानी कि देखो इलेवन का square लेते हैं हम लोग तो कितना आता है, वन टू वन होता है ना। ट्वेल्व का square लेते हैं हम लोग तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व का square वन फोर फोर हो जाएगा। तो देखो वन फोर फोर जो है वो वन थ्री सिक्स से ज़्यादा हो रहा है ना, तो इसको नहीं लेंगे। वन थ्री सिक्स से कम कौन है, वन टू वन है, तो हम लोग लेंगे वन टू वन यानी कि इलेवन है ना। इलेवन का square था वन टू वन, तो इलेवन इधर भी लिख दिए, इलेवन इसके साथ भी लिख दिए। अब हम लोग को सिर्फ ये निकालना है कि अब ये एक सौ तेरह का square है कि एक सौ सत्रह का square है, कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो देखो यार इसको मीडिएट करने के लिए हम लोग एक सौ पंद्रह का square निकालेंगे, क्योंकि एक सौ पंद्रह का square निकालना हमें पता है सबसे इजी रहता है। फाइव का ट्वेंटी फाइव लिखना है और इलेवन को फिर ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना है, है ना। इलेवन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा वन थ्री टू। अब जब एक सौ पंद्रह का square आ रहा है वन थ्री टू, है ना, तो यार जाहिर से बात है one three six eight nine यानी कि ज़्यादा है इससे, इस वाले नंबर से ये ज़्यादा है, यानी कि एक सौ सत्रह का square होगा ये।
समझ में आ रहा है? नहीं आया तो एक और क्वेश्चन है मेरे पास, है ना, उसको समझ लेते हैं। तो यार आओ उसको समझने का कोशिश करते हैं। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ जाए वो क्वेश्चन। देखो 18769 है ना, 18769। तो यार देखो इसको कैसे बनाएंगे। तो देखो सबसे पहले हम बताएं कि आपको बांटना पड़ेगा दो डिजिट राइट हैंड साइड से बांट दिए। उसके बाद आपको यूनिट डिजिट में देखना होगा कि 9 है, है ना, 9 है। तो अब 9 का क्या करेंगे कि इसको देखेंगे कि ये किसके किसके square के लास्ट में आता है। तो 3 का 9 हो गया, 7 का 49 का 9 हो गया, है ना, यानी कि 7 का square में 9 आता है, 3 का square में 9 आता है, इतना हो गया मेरा। अब हम क्या करेंगे, 187 का देखेंगे कि किसका square के कम है ये। देखो कैसे देखेंगे इसको, 11 का देखेंगे तो कितना आया 121, यार बहुत कम है। 12 का निकालेंगे तो देखेंगे 144, यार ये भी बहुत कम है। 13 का निकालेंगे तो देखेंगे वन वन सिक्स नाइन, है ना, और अगर हम लोग 14 का निकालेंगे तो 196, ठीक है। तो देखो यार 187 है ना, 196 ज़्यादा आ रहा है, यानी कि 14 नहीं होगा, ठीक है। 13 का 169 सबसे नज़दीक और कम है, यानी कि ये लेना है हमको, ठीक है, यानी कि हमेशा उससे नज़दीक और कम का लेना है, हम लोगों को आगे नहीं बढ़ना है, ठीक है। चाहे एक ही ज़्यादा क्यों नहीं आ रहा हो, लेकिन हम लोगों को आगे नहीं बढ़ना है, उससे पीछे का ही लेना है। यानी कि 13 इसमें भी लिख दिए, 13 इसमें भी लिख दिए। अब हमको इसको मीडिएट करने के लिए क्या लाना है, 135 का square निकालना होगा, क्योंकि 135 का square निकालना सबसे ईजी रहता है। तो 5 का square 25 और 13 को फिर हम लोग 14 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 172 आएगा, है ना। अब देखो यार 35 का square जब 17225 आ रहा है, 17,225 आ रहा है ना। तो देखो 17,225 जो है सो 18,000 से कम है, तो यार देखो कम तो होगा नहीं, तेरह का one three one three three का तो होगा नहीं, है ना, ज़्यादा है ये, ये ज़्यादा है, 135 का square से ये ज़्यादा है ना, यानी कि इसका square होगा, ये आंसर है आपका, ठीक है। तो यार आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया हो, है ना। आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया हो, square और square root trick से निकालना याद हो गया होगा, है ना। तो यार प्रैक्टिस करो, है ना, प्रैक्टिस मांगता है ये चीज़। अगर आपका प्रैक्टिस हो जाएगा तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी जल्दी बनना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। Practice makes a man perfect, सुना है ना आप लोगों ने। तो यार प्रैक्टिस करते जाओ, बन जाएगा एकदम। 15 सेकंड से ज़्यादा किसी भी चीज़ में बनाने में नहीं लगेगा आप लोगों को, 15 सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेगा, ठीक है। ये मेरा चैलेंज है, 15 सेकंड से ज़्यादा लगेगा ही नहीं अगर आप लोगों ने अच्छा से प्रैक्टिस किया तो, ठीक है। तो यार अगर प्रॉब्लम होगा ना तो इसके कमेंट बॉक्स में मुझे लिख देना, पक्का याद से लिख देना, ताकि जब मैं क्यूब और क्यूब रूट का वीडियो डालूंगा ना ट्रिक से उसे निकालना, तब मैं इसको भी थोड़ा सा समझा दूं, ताकि आप लोगों का जो डाउट है वो क्लियर हो जाए, ठीक ना। तो यार ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और सबसे इंपॉर्टेंट बात यार ट्रिक का वीडियो तो शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, थोड़ा सा उन लोगों का भी हेल्प हो जाए। और वैसे भी यार देखो बताना चाहिए ना कि लॉकडाउन में यार हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं ना, कितना गर्व वाली बात है ना, हिस्ट्री क्रिएट कर रहे हैं हम लोग लॉकडाउन में पढ़ाई करके। तो यार शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के लिए वीडियो में। तब तक के लिए take care and good bye.